वहीं युवाओं के साथ डबल इंजन सरकार, इसी थीम के साथ उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने राजनीति राजधानी लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में युवा महिला मंगल दल को खेल प्रोत्साहन सामग्री वितरित की है। मुख्यमंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद भी बेहद जरूरी है। इस खेल के क्षेत्र में पैसों की कमी नहीं होने दी जाएगी। गांव में खेलकूद की गतिविधियां होनी चाहिए, जिसके लिए युवा महिला मंगल दल को जागरूक होना ही होगा।
इस समय हमारे साथ गिरीश चंद्र यादव जी मौजूद हैं, उनसे जानेंगे आज इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में युवक और युवतियों मंगल दल को खेल प्रोत्साहन सामग्री प्रदान की गई। सर, युवाओं को युवतियों को खेल प्रोत्साहन सामग्री जो है प्रदान की गई है सरकार द्वारा, किस तरीके से देखते हैं आप?
ये देखिए, युवा कल्याण विभाग द्वारा ये आयोजित था। आज लखनऊ मंडल के जो हमारे नवयुवक मंगल दल थे, उन सबको जो है खेल प्रोत्साहन सामग्री वितरित किया गया है। जो गाँव में खेल के मैदान विकसित हैं, वहाँ जाके अपनी खेल की गतिविधियों को प्रारंभ करेंगे। अगर खेल के मैदान नहीं है तो जहाँ खाली मैदान है वहाँ भी इस खेल की गतिविधि से लोग जुड़ेंगे। तो निश्चित रूप से ये कि कहा जाए कि सिंबॉलिक रूप से उन लोगों को प्रतीकात्मक ये दिया गया है कि आप जो है जाकर गांव में इस खेल की गतिविधि को। नवयुवक मंगल दल, महिला मंगल दल का बहुत महत्वपूर्ण काम, स्वच्छता के अभियान चल, गांव को स्वच्छ बनावें या और तमाम तरह के ऐसे जो सरकार की जन कल्याणकारी योजना चल रही है वो गांव तक लोगों को, जनता तक पहुंचाने का काम करेंगे और खेल की गतिविधि से भी जुड़े रहें। इस दिशा में उत्तर प्रदेश सरकार ने उनको खेल प्रोत्साहन सामग्री उपलब्ध कराई।
सर, योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल का एक साल पूरा होने वाला है, क्या कुछ कहेंगे आप?
योगी सरकार के जो एक साल पूरा हो रहे हैं उसमें आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश की सरकार गांवों के विकास से लेकर हर दृष्टि से जो है कि जनता की सुविधा के लिए जो नारा दिया था भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कहा, भारतीय जनता पार्टी की ने कहा था सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, उसी के आधार मानकर उसी मापदंडों पर काम करने का प्रयास।
इन्होंने कहा कि योगी सरकार के एक साल पूरा होने पर जो सबका साथ सबका विकास का जो नारा दिया गया था उसी को आधार मान के सरकार कार्य कर रही है। इस समय हमारे साथ आरपी सिंह जी जुड़े हुए हैं जो उत्तर प्रदेश के खेल निदेशक हैं, इनसे बातचीत करेंगे। सर, आज जो है इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में युवक और युवती मंगल दल को खेल प्रोत्साहन जो है सामग्री प्रदान की है, क्या कुछ कहेंगे आप इस पर?
देखिए, ये बहुत बड़ी स्कीम है, ख़ास तौर से युवाओं के लिए, क्योंकि हमारा युवा बहुत है जो गांव में ही रहता है। अगर उनको खेल की सुविधा गांव में मिलती है तो निश्चित तौर पे वो प्रैक्टिस करके आगे आएंगे। अगर खेल की सुविधा गांव पे, तहसील पे नहीं मिलेगी तो बहुत से खिलाड़ी जो हैं, जो खेल के प्रति आना चाहते हैं, जागरूक हैं, वो वंचित रह जाते हैं। तो प्रदेश सरकार की ये स्कीम बहुत ही महत्वाकांक्षी स्कीम है और इससे पूरे प्रदेश के जितने भी हमारे ग्राम हैं, मंगल दल और युवा मंगल दल और मंगल युवतियों को पुरुष ये जो है खेल सामग्री वितरित किया जा रहा है, जिससे कि वो आने वाले दिनों में अपने अपने गाँव में ले जाएंगे और बच्चों को खेल के प्रति जागृत करेंगे।
लखनऊ सब अब स्पोर्ट्स हब बनता जा रहा है। हमने देखा कि इकाना स्टेडियम लगातार क्रिकेट मैच हो रहे हैं, आईपीएल भी होने वाला है, तमाम तरह के स्पोर्ट्स इवेंट इकाना में जो है आयोजित हो रहे हैं। तो किस प्रकार से लखनऊ को और डेवलप स्पोर्ट्स हब के रूप में किया जा सकता है?
नहीं, लखनऊ में बहुत अच्छे अच्छे स्टेडियम हो गए हैं। अभी आप देखेंगे कि मई में यहाँ पे ऑल इंडिया खेलो यूनिवर्सिटी गेम भी होने जा रहा है और यहाँ पे क्रिकेट के भी मैच हैं, यहाँ पे वर्ल्ड कप हॉकी का भी हुआ तो और यहाँ पे बैडमिंटन के भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर की हमारी सब सुविधाएं हैं। हॉकी की दो दो फ्लड लाइट स्टेडियम है और बैडमिंटन हॉल है, तो बहुत सुविधाएं यहाँ पे हैं। और आने वाले दिनों में दिनों में आप देखेंगे कि लखनऊ में बहुत सी खेल स्पर्धाएं देखने को मिलेंगी।
तो ये है, ये थे हमारे साथ आरपी सिंह खेल निदेशक यूपी, जिन्होंने ये साफ तौर पे कहा कि लखनऊ जो है वो स्पोर्ट्स के रूप में आगे बढ़ता जा रहा है। इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश भी जो है स्पोर्ट्स के क्षेत्र में बेहतर कर रहा है। युवाओं के साथ डबल इंजन सरकार, इस थीम के साथ आज इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में युवक और युवती मंगल दल को खेल प्रोत्साहन सामग्री जो है वो प्रदान की गई। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ नवनीत सहगल जी मौजूद है। सर, आज जो है युवाओं को जो है खेल प्रोत्साहन राशि सामग्री जो है वो प्रदान की गई है, किस तरीके से देखते हैं सरकार के इस कदम को?
देखिए, युवा जो हमारी युवा शक्ति है उसको सकारात्मक उसकी जो ऊर्जा है उसको आगे बढ़ाने और प्रदेश और देश की तरक्की में उनका जो योगदान है उसको और बेहतर करने की जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से ये उत्तर प्रदेश सरकार खेल प्रोत्साहन सामग्री लगभग हर वर्ष दे रही थी। पिछले ये वर्तमान सरकार की ये योजना है। तो अब तक हम लगभग पैंसठ हज़ार समूहों को ये सामग्री दे चुके हैं, पंद्रह हज़ार को अब आज वितरित हो रही है। आपको मैं बताना चाहूँगा कि प्रदेश में हर गांव में युवा मंगल दल और युवा युवती मंगल महिला मंगल दलों का गठन हुआ हुआ है। लगभग बीस बीस इसमें सदस्य होते हैं। उनको आर्थिक गतिविधियों में लाने, उनको महिलाओं के प्रति उनके गांव में जागरूकता पैदा करने, स्वच्छता के प्रति जागरूकता पैदा करने और अन्य जो ऐसे आर्थिक विषय हैं उनके लिए, जैसे स्वरोजगार की बात हो या एक जनपद एक उत्पाद की बात हो, इन सबसे जोड़कर गांवों को आत्मनिर्भर बनाने की तरफ प्रयास करने का जो हमारी एक योजना है उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। इसके साथ साथ युवाओं को जानकारियाँ उपलब्ध कराने और उनको उनके पास कहाँ से कैसे अवसर उपलब्ध हो सकते हैं उसकी जानकारी देने के लिए भी एक युवा साथी ऐप विकसित किया जा रहा है, जो कि कुछ दिन बाद हम लोग लॉन्च करेंगे। उसमें युवाओं के शिक्षा, स्किल, रोज़गार, स्वरोजगार, खेल, ये सबसे संबंधित जितनी भी जानकारियाँ हैं वो सभी एक प्लेटफॉर्म पर रहेंगी और देश में विदेश के जितने भी इस प्रकार के वेबसाइट्स हैं उसका लिंक उस पर रहेगा, ताकि युवाओं को हम उनको मिलने वाली जो अपॉर्चुनिटीज़ है उसकी जानकारी दे सकें।
सर, यूपी के हॉकी लेवल को बढ़ाने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है?
हॉकी में हॉकी के मैदान और बनाए जा रहे हैं। अभी आज जैसे आपने देखा होगा, अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी जो दो हॉकी के थे उनको कोच रखा गया लगभग डेढ़ लाख रुपए महीना पर बच्चों के हॉस्टल में, स्पोर्ट्स कॉलेज में, ताकि वो और बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेन कर सकें।
धन्यवाद।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ नवनीत सहगल जी, जिन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि जो युवा हैं उनको खेल और स्किल के साथ जोड़कर तमाम योजनाएँ उत्तर प्रदेश की सरकार चला रही है। वहीं हॉकी के लेवल को बढ़ाने के लिए जो हॉकी के ओलंपियन हैं, जो वर्ल्ड कप खेल चुके हैं, उनको प्रशिक्षण के रूप में जोड़ा गया है। युवाओं के साथ डबल इंजन सरकार, इस थीम के साथ उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आज जो युवक और युवती मंगल दल है उनको खेल प्रोत्साहन सामग्री और राशि भी जो है वितरण की गई। माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा यह सम्मान जो है लोगों को मिला। हमारे साथ कुछ लोग भी जुड़े हुए हैं। कैसा लगा?
बहुत अच्छा लगा योगी जी से मिलके और बहुत अच्छा रहा हम लोगों का।
क्या नाम क्या है आपका?
एकता सिंह तोमर महोबा।
कहाँ से आई हैं? बाबा, कैसा लगा आज मुख्यमंत्री की ने खुद आपको प्रोत्साहन जो है सामग्री दी है?
आज हमें बहुत खुशी महसूस हुई और बहुत हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि आज हमें माननीय मुख्यमंत्री जी ने सम्मानित किया।
आ, ये बताइए किस प्रकार से आज आपको लग रहा है कि आज मुख्यमंत्री के द्वारा जो है सामग्री जो है खेल प्रोत्साहन सामग्री जो है वितरण की गई?
ये बहुत गौरव की बात है प्रदेश के लिए कि वो सभी के लिए इतना कुछ कर रहे हैं जिसकी शब्दों में व्याख्या करना बड़ा कठिन है। और वो खेल को ही नहीं, हर चीज़ को प्राथमिकता दे रहे हैं। यहाँ आल्हा गायन को भी उन्होंने अपने मंच से संबोधित करके और इस मुकाम पे पहुँचा दिया कि उसकी हर जगह इस समय मांग हो रही है। बच्चे भी दूर दूर तक, दिल्ली है, गोरखपुर है, कहीं लखनऊ है, बड़ी बड़ी जगह। अभी परसों 24 तारीख को भी बच्चों का कार्यक्रम आल्हा का यहाँ पे होना है और कल भी कार्यक्रम अवध जो कार्यक्रम हो रहा है उसमें भी हमारे महोबा के बच्चे आ रहे हैं। तो इस तरह से हम, हमें बड़ा उनके ऊपर गर्व है कि ऐसे मुख्यमंत्री को पाके हमको ऐसा लगता है जैसे हमको माता पिता हमारे प्रदेश को मिल गए हों।
ऐसा कहा जाता था कि खेलोगे कूदोगे तो बनोगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। इस पुरानी कहावत को नकारते हुए उत्तर प्रदेश की सरकार यहाँ के युवाओं को, यहाँ के युवतियों को खेल में प्रोत्साहन के लिए प्रोत्साहन राशि और प्रोत्साहन सामग्री भी प्रदान कर रही है। इसके अलावा युवाओं को खेलों के साथ-साथ स्किल और तकनीकी तकनीकी से भी जोड़ने का काम कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ मैं विवेक शाही, प्राइम टीवी, लखनऊ।
तो आपने देखा कि खेल समारोह, खेल खेल के समारोह के जो वितरण का कार्यक्रम था उसको आयोजित किया गया। इस दौरान सीएम योगी आदित्यनाथ ने साफ तौर पर कहा कि पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद भी बेहद जरूरी है। हमारी आज की इस रिपोर्ट में इतना ही। आप देखते रहिए प्राइम टीवी।